आइए दोस्तों हमारी चैनल इंडिया इंफो में दिल से स्वागत है आज हम हल्दी वाले दूद पीने के क्या फाइदे है इसके बारे में कुछ बात करनी है तो वीडियो में लास्तक बनते रहे आप इस चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन चुरूर ओन कीजिए ताकि आने वाले वीडियो प्रोजन देख सके तो चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते है आम तोर पर सती होने पर या सारीरिक पीडा होने पर घरलू इलाज के रूप में हल्दी वाले दूद का इस्तमल किया जाता है लेकिन क्या आप जानते है कि हल्दी वाले दूद के लिए एक नहीं अनेक फाइदे है आईए जानते हैं हल्दी वाले दूद के क्या फाइदे है नमबर एक पर है यदि किसी कारण से सरीर के बाहरी या अंदरनी हिसे में चोट लग जाए तो हल्दी वाला दूद उसे जल्द से जल्द ठिक करने में बहुत लाब दायक है क्योंकि यह अपने एंटी बाय बेक्टरियल और एंटी सेफ्टिक गुणों के कारण बेक्टरिया को पन पने नहीं देता नमबर दो पर है शरीर के दर्द में हल्दी वाला दूद आराम देता है हाथ पेर वा सरीर के अन्य भागों में दर्द की सिकायत होने पर रात को सोने से पहले हल्दी वाले दूद का सेवन करे नमबर तीन पर है दूद पिने से त्वचा में प्राकुरूतिक चमक बेदा होती है और दूद के साथ हल्दी का सेवन एंटी सेफ्टिक और एंटी वेक्टेरियल होने के कारण त्वचा की समस्या जैसे इंस्पेक्शन, खुजली, मुहां से आदी के फेक्टेरिया को धीरे धीरे खत्म कर देता है इससे आपकी त्वचा साफ और स्वच और चमक दर दिखाई देती है नंबर चार पर है सर्दी, चुकाम या कॉफ होने पर हल्दी वाले दूद का सेवन अत्यधिक हलावकारी साबित होता है इससे सर्दी, चुकाम तो ठीक होता ही है साथ ही गर्म दूद के सेवन से फेफडों में जमा हुआ कॉफ पी निकल जाता है सर्दी के मोसम में इसका सेवन आपको स्वच बनाने रखने में मदद करता है नंबर पांच पर है दूद में केलसियम होने के कारण या हडियों को मजबूर बनाते है और हल्दी के गुणों के कारण रोख प्रती रोधक समता में रुद्धी होती है इससे हड़ी सबंधित अन्य समस्याओं से छुटकारा मिलता है दोस्तों उम्मिद करूँगा आज का यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा वीडियो को लाइक सेर कमेंट करें और हमारी चैनल इंडिया इंफो को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर और कीजिए ठेंक यू